नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं लग्न और राशि से संबंधित ज्योतिषीय कार्यक्रम की हमारी ये जो श्रृंखला चल रही है उस श्रृंखला की आज चौथी कड़ी लेकर। प्रिय दर्शकों, आपके द्वारा ये कार्यक्रम पसंद किया जा रहा है, आपको आनंद दे रहा है, यही मेरा मेहनताना है। आज का विषय भी जबरदस्त है, बेहद ज्ञानवर्धक है और आपके पूर्व जन्म से संबंधित है। प्रिय दर्शकों, 2017 के अक्टूबर के बाद यदि आपकी जन्म कुंडली के षष्ठ में केतु या अष्टम में केतु हैं और आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान नहीं रखते या आपके स्वास्थ्य में परेशानी है और डॉक्टर आपके रोग को पकड़ नहीं पा रहे हैं, इधर से उधर आप भटक रहे हैं, कभी इस डॉक्टर के पास, कभी उस डॉक्टर के पास, कभी इस ज्योतिषी के पास, कभी उस ज्योतिषी के पास, रोग क्या है ये फाइनल नहीं हो पा रहा है, तो मुझे लगता है वो इसीलिए हो रहा है क्योंकि आपने अभी तक मेरे इस चैनल को न तो ध्यान से देखा, न चैनल को सब्सक्राइब किया है। जी हाँ, आखिर ये मैं मेहनत किस लिए कर रहा हूं? इसीलिए तो 2017 के बाद से, 17 के अक्टूबर के बाद से अनवरत आपके लिए मैं हर दिन ज्योतिष के एक से बढ़कर के एक अद्भुत अनोखे कार्यक्रम लेकर के उपस्थित होता रहा हूं, ताकि आपके ज्ञान में वृद्धि हो, ताकि आपको ज्योतिष समझ में आए, ताकि आपकी ज्योतिष में रुचि बढ़े। ऐसा नहीं है, बड़ी संख्या में लोगों के मन में ज्योतिष को लेकर के रुचि जागृत हुई है। मैं ये नहीं कहता कि इसका श्रेय मुझे जाता है, पर मैं ये कहता हूं ऋषियों की विद्या है, अगर हर किसी के पास, एक आम जन के पास जा रही है, बस मेरा यही तो प्रयत्न है। केतु जन्म कुंडली के षष्ठ में हो तो भ्रामक रोग उत्पन्न कर देते हैं, रोग नहीं है तो ठीक हो जाए तो भ्रम की स्थिति हो जाती है, ठीक ही नहीं होता। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होता तो इस कार्यक्रम, इस विषय को कई बार सुना होता, और सुना होता तो आपको ये संशय नहीं होता। इसका मतलब सबसे पहले कार्यक्रम आप देखना प्रारंभ करें, आज इस कार्यक्रम का आनंद लें, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, ये बेहद आवश्यक है। आखिर ये मैं मेहनत किस लिए कर रहा हूं? इसीलिए ताकि आपको भटकना न पड़े, ताकि आपको परेशान न होना पड़े। आप अगर मेरे कार्यक्रम को देखते हैं, ये मैं नहीं मेरे दर्शक कहते हैं कि अगर आप 4 साल से इस कार्यक्रम को देख रहे हैं तो आपको जन्म कुंडली दिखवाने की आवश्यकता क्यों है। और ये मैं, मैं जब सुनता हूं तो मैं कह सकता हूं मेरा सीना चौड़ा हो जाता है, गदगद हो जाता हूं मैं जब मेरे दर्शक कहते हैं कि आपको जन्म जरूरत क्या पड़ रही है किसी उससे जन्म कुंडली दिखवाने की, यहां तक कि shastri जी से ही मजा आ जाता है। तो आप फिर इस मजे का लाभ क्यों नहीं ले रहे हैं? तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक, वो मेरा मेहनताना है। मैं आज से पहले कभी कहता नहीं था, लेकिन अब जरूरी हो गया है ये आपके हित के लिए। पूर्व जन्म की बातें। प्रिय दर्शकों, कुछ ऐसे भी लग्न हैं जिससे ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि इन्हें पूर्वजन्म की बातें याद रह जाती हैं। प्रायः ऐसा देखने और सुनने में आता है कि किसी को पूर्वजन्म की बातें याद हैं कि पहले वो किसके घर में था, उसकी मृत्यु कैसे हुई थी, उसकी पत्नी कितने हैं, बच्चे कितने थे, वो सब उसको, लेकिन ये सबके साथ तो नहीं होता है। हम ऐसा तो नहीं कह सकते कि सबके साथ होता है। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञों की आप जमाने मेरे कार्यक्रम में जानते हैं देख करके कि शनिदेव को पूर्वजन्म का कारक कहा गया है और पंचम भाव को पूर्वजन्म का भाव। अब ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि यदि पंचम भाव में शनिदेव की राशि हो अथवा नवम भाव में, क्योंकि पंचम भाव से पांचवें से पांचवा जन्म कुंडली का नवम भाव भी जब पूर्वजन्म और पुनर्जन्म को से संबंधित है, तो जिनकी कुंडली के पंचम और नवम से शनिदेव की राशि अथवा शनिदेव का संबंध बन जाए तो ऐसे लोगों को अपने पूर्वजन्म की बातें याद रहती हैं। अब ये लग्न कौन-कौन से हैं तो आप जानते हैं, वृषभ लग्न, मिथुन लग्न, कन्या लग्न, तुला। तो सबसे पहले देखिए, वृषभ के नवम में मकर राशि बनती है और नवम भाव पांचवें से पांचवा होने के कारण ये पूर्वजन्म और पुनर्जन्म से संबंध रखता है। मिथुन लग्न के नवम में शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि बनती है, तो वहीं कन्या के पंचम में मकर राशि बनती है। प्रिय दर्शकों, इस लग्न के जातकों को अर्थात कन्या लग्न के जातकों को अपने पूर्वजन्म की बातें सबसे ज्यादा याद रहने की संभावना होती है। और वहीं तुला के भी पंचम में शनिदेव के मूल त्रिकोण राशि बनने के कारण ऐसे तुला लग्न के जातकों को भी अपने पूर्व जन्म की बातें याद रहे, इसकी प्रबल संभावना होती है। अब इतना तो आपने समझ लिया। अब हम चलिए इस विषय को और थोड़ा विस्तारित करते हैं और समझने का प्रयत्न करते हैं। प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो मृत्यु के पश्चात हमें हमारे तथा हमारे भावी माता-पिता, हमारे कर्म और हमारे भावी माता-पिता के कर्म के अनुसार हम, हमें गर्भ प्राप्त होता है। अब देखा जाए तो गर्भ में जो समय व्यतीत होता है वो एक अंधकार का काल होता है। उस समय तक गर्भगत बालक को अपने पूर्वजन्म की बातें याद होती हैं। जन्म लेने के पश्चात भी उसको पूर्वजन्म की बात याद, बातें याद होती हैं, लेकिन उसकी समझ इतनी विकसित नहीं होती वो किसी को बता सके।
उसको पूर्व के स्मरण होते हैं, पर जैसे जैसे समय बीतता चला जाता है हम पूर्व जन्म की बातों को भूलने लगते हैं। परंतु जिनकी कुंडली के पंचम में नवम से शनिदेव का संबंध हो, शनि की राशि के रूप में या स्वयं शनि के रूप में, तो ऐसे लोगों को अपने पूर्वजन्म की बातें स्मरण में रहती हैं। कई बार ऐसा महसूस आपने किया होगा, अब आपकी कुंडली में ऐसा है तो नहीं है तो यहां तक हमारी बातें हो गई। अब आप हर किसी के लिए, मैं मेष से लेकर के मीन सब के लिए कह रहा हूं, आपने कई बार ऐसा महसूस किया होगा, कोई बात आपने सुनी, ये लगता है ये बात मैंने पहले कभी सुनी हुई है। आप किसी जगह पर गए, आपका दिमाग कई बार उस इस बारे में सोचने लगता है कि लगता है ये जगह मेरा पहले देखा हुआ है, मैं पहले इस जगह पर कहीं ना कभी कभी ना कभी तो आया हूं। कब कब आए थे? आप संशय में पड़ जाते हैं क्योंकि आपके पास तर्क ही नहीं है। बहुत ऐसे कम ही लोग हैं कि उनको शत प्रतिशत चीजें याद होती हैं, जिनको याद भी होती हैं उनको भी कुछ-कुछ बातें याद होती हैं। और जैसे-जैसे वो बड़े होते हैं, बहुत से ऐसे बच्चे सामने आए हैं जिनको जन्मने के कुछ समय बाद उनको रामायण याद था, रामायण याद था मतलब वो रामायण पढ़ लेते थे, गीता उनको याद थी। तो पूर्व जन्म का उनका ये संस्कार था जो इस जन्म में तत्क्षण उन पर लागू हो गया। पर जैसे जैसे उम्र बढ़ता चला जाता है, वर्तमान परिवार, उनका साथ, हम कहीं ना कहीं भ्रम और संशय बढ़ते उम्र के साथ हम विकसित होते होते इन चीजों को भूलने लगते हैं। लेकिन आप आजमा लीजिए, मैं ये बात फिर से दोहरा रहा हूं कि मेष से लेकर के मी, मीन लग्न पर्यंत मैं सबके लिए कह रहा हूं। संभव है कि शनिदेव का किसी न किसी तरह से आपकी कुंडली के पंचम से संबंध हो रहा होगा, चाहे वो जन्म कुंडली या चंद्र कुंडली के माध्यम से। आपने ये तक महसूस तो जरूर ही किया होगा कि कोई बात आपने सुनी, कोई जगह आपने देखा, तो आपको लगता है कि ये अच्छा। एक बात आपको बता दूं, ये बात मैं खुद पर भी आजमा चुका हूं। पूर्व जन्म की कुछ चीजें ऐसी ही। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, आपका इस समय जन्म भारत में हुआ है और अगला जन्म इंग्लैंड में हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आमतौर पर जन्म, मैं हमेशा कहा करता हूं कि इर्द गिर्द ही होता है, बहुत दूर आप नहीं जाते हैं। मृत्यु के पश्चात हमें बहुत दूर तो पुनर्जन्म जो मिले, पता चला कि देश परिवर्तित हो जाए, ऐसा नहीं होता है। बहुत ज्यादा हुआ तो गांव परिवर्तित हो जाए, यानी जन्म स्थान से कुछ दूरी पर हो जाए, बस, इससे ज्यादा नहीं। आमतौर पर तो ऐसा ही देखने में आया है, क्यों-, क्योंकि जिनका जन्म हुआ दोबारा, बहुत रेयर केस में अभी एक लड़की की कहानी सुनने में आई थी कि वो दूसरे जगह कहीं देश में है, भारत में जन्म ली है वो और हिंदी बोलती है या अंग्रेजी बोलती है, तो ऐसा होता है रेयर। लेकिन आमतौर पर जब जन्म मिलता है तो कहीं आसपास ही, चतुर्थ के गुरु के बारे में बता ही चुका हूं कि अपने उसी घर में ही जातक जन्म ले लेता है दोबारा।
शनि का संबंध अपनी कुंडली के पंचम से देखिए। मैंने जिन लग्नों की चर्चा की उनको तो 100% अब सीधी सी बात है, बड़ा ध्यान से सुनिए और समझिए। मैंने तो एक बार स्वप्न के बारे में जब चर्चा की थी तो बहुत से ऐसे लोग थे वो कहे हमको स्वप्न ही नहीं आता। स्वप्न तो सबको आते हैं, यहाँ तक कि पशु पक्षियों को भी आते हैं, लेकिन उनका जो दिमाग है वो उतना परिपक्व नहीं है तो उस चीज़ को पकड़ नहीं पाता। तो वैसे ही हैं बहुत सारे लोग हैं, उनकी वो जो चीज़ें जागृत नहीं है, कह सकते हैं कि वो जागृत, जागरूकता उनके अंदर नहीं है, जागृत नहीं, वो संस्कार उनके अंदर नहीं है। फलतः क्या होता है कि उनके साथ घटित होता है, उनको दिखाई भी पड़ता है, महसूस भी होता है, परंतु वो उसको नोटिस नहीं करते। लेकिन शनिदेव का संबंध यदि कुंडली के पंचम से है और अगर आप इन चार लग्नों से संबंधित हैं तो विश्वास मानिए कि आपको कहीं ना कहीं पूर्वजन्म की बात है, कुछ ना कुछ कभी ना कभी ऐसा लगे कि हाँ ये बात मैंने सुनी है, ये जगह मैंने देखी है। आजमा के देखिए। और कल का कार्यक्रम देखना मत भूलिएगा। कल एक और अद्भुत कार्यक्रम लेकर के आपके सम्मुख उपस्थित होने वाला हूं। अगर आज का कार्यक्रम पसंद आया है तो लाइक कीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।